दोस्तों, इन दिनों अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन को सांस नहीं आ रही है। उनका सांस लेना जो है दोभर हो गया था, क्योंकि उन्हें यह मालूम था कि उनके पास ऐसी सुपर पावर है और वो सुपर पावर जहां भी जाएगी सब कुछ तबाह बर्बाद कर देगी। पर यह सुपर पावर का जो सुपर घमंड था उसे चकनाचूर करने का काम इस्लामिक रेजिस्टेंस ने कर दिया, जहां अभी जो बाइडेन की आंखों के आंसू सूखे नहीं थे, जो उनके सैनिकों को ढेर किया गया उसको लेकर के मातम मनाया ही जा रहा था, गीदड़ भपकी दी ही जा रही थी कि दोबारा इराकी रेजिस्टेंस द्वारा सीरिया में अमेरिकी मिलिट्री बेस के ऊपर मिसाइलों की बारिश शुरू कर दी गई है, जिसकी जानकारी सामने आई तो साफ तौर पर इराकी रेजिस्टेंस ने भी ये ऐलान कर दिया है कि हम अपने कदम पीछे हटाने वाले नहीं हैं। जो कि बड़ा फेलियर जॉर्डन के अंदर जो अमेरिकी सैनिक मारे गए, जहां बताए गए तीन सैनिक, अब मरने वाले सैनिकों की संख्या तीन से बढ़कर के आठ हो चुकी है। और यह भी जानकारी सामने आ चुकी है कि तीस से ज्यादा सैनिक जो हैं वो घायल हैं और बारह ऐसी हालत में हैं जो कि कभी भी उनकी हालत बिगड़ सकती है। सोचिए किस कदर जॉर्डन के अमेरिकी बेस पर तबाही मची है, जिससे बिलबिलाहट खत्म नहीं हुई थी और बड़ा हमला कर दिया जाता है। जहां आप देख सकते हैं कि इंटरनेशनल वेबसाइट ने इसका खुल करके खुलासा किया और बताया कि दोबारा अटैक जो है वो यूएस मिलिट्री बेस के ऊपर सीरिया के अंदर हुआ है। और जब ये हमला हुआ तो इसके बारे में बताया गया कि इस बार ये हमला ड्रोन हमला नहीं था, बल्कि मिसाइलों से हमला किया गया और ताबड़तोड़ मिसाइलें जो हैं बारह मिसाइलें बरसाई गईं और बारह मिसाइलें जो बरसाई गईं वो यूएस शदादी बेस के पास में बसाई गईं, जो कि साउथर्न हकाना जो जगह है सीरिया के अंदर, उस जगह पर यह घातक हमला हुआ। क्योंकि ये मिलाकर के अगर हमले की जानकारी देखें तो अब तक एक सौ चौहत्तर हमले हो चुके हैं अमेरिकी मिलिट्री बेस पर। साढ़े तीन सौ से ज्यादा सैनिक जो हैं घायल हैं, पचास से ज्यादा सैनिक जो हैं वो इन हमलों में मारे जा चुके हैं। दो सौ के आसपास ड्रोन इस्लामिक रेजिस्टेंस द्वारा बरसाए गए हैं, तो वहीं सौ से ज्यादा मिसाइलें बरस चुकी हैं। जो तबाही का मंजर देखने को मिला, क्योंकि इस आग में इस तरीके से अमेरिका झुलसेगा उसे भी अंदाजा नहीं था। जो कि इसके बाद जानकारी सामने आती है कि जो तमाम लोग इजराइल का साथ दे रहे हैं, चाहे ब्रिटेन हो, फ्रांस हो, कनाडा हो। अब कनाडा के जो प्रधानमंत्री हैं जस्टिन ट्रूडो, उनके खिलाफ एक अलग ही मोर्चा उन्हीं के देश में खुलने लगा है। जो लोग गाजा के अंदर नरसंहार कर रहे हैं और अपने आप को बड़ा बलवान समझ रहे हैं, चाहे अमेरिका हो, इजराइल हो, ब्रिटेन हो, फ्रांस हो या कनाडा, इनकी आवाम जो है सड़कों पर उतर करके एहतजाज कर रही है और अपनी ही हुकूमत को आईना दिखा रही है। जहां मुस्लिम ऑर्गेनाइजेशंस, जो कनाडा की मुस्लिम ऑर्गेनाइजेशंस है, उसने जस्टिन ट्रूडो से मीटिंग कैंसिल कर दी है और टोटली बॉयकॉट जस्टिन ट्रूडो का कर दिया गया है। और ये मैसेज दिया गया कि जस्टिन ट्रूडो ने मुस्लिम संगठनों को बुलाया था उनसे मुलाकात करने के लिए, जहां मुस्लिम संगठन ने साफ तौर पर इनकार कर दिया कि अब आपसे मिल करके कोई फायदा नहीं है, क्योंकि गाजा के अंदर नरसंहार में आप भी उतने ही बड़े हत्यारे हैं जितना बड़ा हत्यारा बेंजामिन नेतन्याहू है, जितना बड़ा हत्यारा जो बाइडेन है, जो कि एक देश के प्रधानमंत्री का वहां की अवाम बायकॉट कर रही है। और खुल करके जस्टिन ट्रूडो के खिलाफ जो है बिगुल फूका जा रहा है, जो तस्वीर कनाडा से सामने आई है। और सिर्फ कनाडा ही नहीं बल्कि जो बाइडेन जो हैं कल के हुए हमलों पर मातम मना रहे थे, फिर दोबारा हमला हो जाता है तो उसके बाद जो बाइडेन की जानकारी सामने आती है कि हमने जो है हमला कैसे किया गया, इसकी जानकारी जो है तीनों जो सेना है उनसे मांगी है, जिसके बाद उन्होंने बताया कि विलियमसन, जोरिम रिवर्स और कैनेडी लेडन और इसी के साथ साथ बिरोना अलेक्जेंड्रिया जो है वो ढेर हो चुके हैं इन हमलों में। और फिर कसम खाई बाइडेन ने कि हम अपने तरीके से जवाब देंगे और हर चीज में हम बताएंगे कि कैसे प्रहार होता है। तो वहीं बाइडेन ने खुले तौर पर धमकी दी और पूरी डिटेल बताई कि कैसे हमला हुआ, कितने सैनिक जो हैं वो मारे गए, क्योंकि आज की संख्या जो है वो यहां इंक्लूड नहीं बताई जा रही। पर इंटरनेशनल मीडिया, एनबीसी और तमाम रिपोर्ट्स ने ये खुल करके कह दिया है कि सैनिकों की संख्या जो है मरने की बढ़ चुकी है। तो वहीं एंटनी ब्लिंकन तमाम देशों के दौरे के दौरान जो है तमाम नेताओं से, तमाम संगठनों से मुलाकात कर रहे हैं, जहां उन्होंने संयुक्त राष्ट्र संघ से जो अधिकारी हैं उनसे बात की, इमरजेंसी मीटिंग बुलाई, यूएन की इमरजेंसी मीटिंग बुला ली गई, जहां साफ तौर पर तमाम देशों को एक मैसेज दिया गया मिडल ईस्ट के कि अब हम अपने हिसाब से डिसाइड करेंगे कि हमें कब कहां किस पर हमला करना है। और यह भी डर सता रहा है कि अगर सीधे तौर पर ईरान के ऊपर हमला कर देते हैं तो कई मोर्चे खुल जाएंगे।
कई देशों को जंग में कूदना पड़ेगा, जिसकी जानकारी खुद एंटनी ब्लिंकन दे रहे हैं और साफ तौर पर कह रहे हैं कि इस हमले के लिए जो भी रिस्पॉन्सिबल होगा हम उसे सबक सिखाएंगे। जहां बाइडेन के सुर अलग हैं, एंटनी ब्लिंकन के सुर अलग हैं, तो वहीं यह भी जानकारी सामने आती है कि जो यूएस की सीरियन बॉर्डर के पास में अमेरिकन तमाम तरीके से बयानबाजी चल रही है, तमाम लीडरों की बयानबाजी सामने आई, जिसमें सबरीना सिंह ने ब्रीफिंग करते हुए ये साफ तौर पर बताया, जो डिप्टी पेंटागन की प्रेस सेक्रेटरी हैं सबरीना सिंह, उन्होंने ये जानकारी दी कि इन हमलों के पीछे ईरान है। हमने सारे सबूत जुटा लिए हैं, क्योंकि अगर आप इराक सीरिया की बात करें तो ईरान उसे फंडिंग और हथियार देता है, अगर आप हिजबुल्लाह हमास की बात करें तो ईरान हथियार देता है, और यमन में भी ईरान जो है वो फंडिंग और पैसा सब चीज जो है हथियार देने का काम ईरान द्वारा किया जाता है। और इस हमले के लिए पूरा कसूरवार जो है वो ईरान को ठहरा दिया गया और धमकी दी गई कि हम ईरान को किसी भी कीमत पर बख्शने वाले नहीं हैं, जो कि खुद डिफेंस सेक्रेटरी की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है उसके दौरान ये बातें सबरीना सिंह द्वारा कही गई, जो कि खुले तौर पर ईरान के खिलाफ अमेरिका बिगुल फूंक रहा है। तो वहीं ये भी जानकारी दी गई कि अमेरिका का ये हमला बड़ा फेलियर है, जिसके पास सुपर पावर, जिसके पास सुपर टेक्नोलॉजी है, जिसके पास सुपर हथियार हैं, वो इतने बड़े हमले का कैसे शिकार हो गए। जहां ये जानकारी दी गई खुद डिफेंस फोर्स द्वारा के हम लोग पहले, इससे पहले जो है ड्रोन को सफल प्रशिक्षण कर रहे थे, कुछ ड्रोन जो है हमारे वापस आ गए और हमें लगा कि ये हमारा ड्रोन है, पर वो दुश्मन का ड्रोन था और दुश्मन के ड्रोन को पहचानने में हमसे बड़ी गलती हुई है, हमारा बड़ा फेलियर है, जो कि खुद वहां की इंटरनेशनल मीडिया जो है खुल करके बता रही है कि सुपर पावर जो है सुपर फ्लॉप हो चुका है, जिसके चलते इतना बड़ा हमला हो गया अमेरिका के ऊपर। और अमेरिका के ऊपर हुए हमलों को लेकर के जो खलबली पूरे दुनिया में मची है उसे लेकर के आपके साथ हाजिर होता रहूंगा। दीजिए इजाजत, शुक्रिया।